आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि आप अपने व्हाट्सएप प्रोफाइल में, अपनी whatsapp dp में privacy kaise lagaye सकते हैं। आप जिसे चाहो उसे अपनी whatsapp dp दिखा सकते हो और जिसे चाहो उससे अपनी whatsapp dp छुपा सकते हो। व्हाट्सएप एक बहुत ज़्यादा पॉपुलर ऐप है और इसका यूज़ भी हम बहुत करते हैं। ऐसे में हमारी प्रोफाइल पिक को लेकर privacy की बात आती है। अगर आप चाहते हो कि हर किसी को आपकी डीपी, आपकी प्रोफाइल फ़ोटो ना दिखे, ये कुछ ऐसे लोगों से अपनी प्रोफाइल फ़ोटो डीपी छुपाना चाहते हो जिन्हें आप नहीं शो करना चाहते अपनी प्रोफाइल डीपी, तो किस तरह से आप अपनी प्रोफाइल पिक्चर को छुपा सकते हो, किस तरह पिक्चर पर privacy लगा सकते हो, जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। Hey guys, welcome to my channel be smart with S R K. अगर आप भी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो को छुपाना चाहते हैं या तो कुछ लिमिटेड लोगों को ही शो करना चाहते हैं, या तो आप चाहते हैं कि आपकी whatsapp profile photo किसी unknown person को ना दिखे, उसके लिए क्या करना है, आपको सिंपली अपना व्हाट्सएप ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से आपका व्हाट्सएप पेज शो हो जाता है। ऊपर आपको थ्री डॉट्स मिलते हैं, आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप थ्री डॉट पे क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो उसके बाद कुछ इस तरह से पेज आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे आप देख लो, आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है privacy, आपको privacy के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख लो, आपको प्रोफाइल फ़ोटो का ऑप्शन मिलता है। प्रोफाइल फ़ोटो के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हो आपके पास तीन ऑप्शन आते हैं। एवरीवन, अगर आप चाहते हो चाहे कोई भी आपका unknown person हो या तो नोइंग पर्सन हो, वो आपकी प्रोफाइल फ़ोटो देख ले तो आपको एवरीवन पे सेलेक्ट करना है। एवरीवन पे सेलेक्ट करने के बाद जो लोग आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में नहीं होंगे उनको भी आपकी प्रोफाइल फ़ोटो शो होगी। बात करते हैं सेकंड नंबर की। यहाँ पे my contact का ऑप्शन है। अगर आप चाहते हो कि सिर्फ और सिर्फ उन्हीं लोगों को आपकी व्हाट्सएप फ़ोटो, व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो दिखे जो कि आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में है, उसके अलावा किसी भी पर्सन को आपकी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो, आपकी डीपी ना शो हो, उस केस में आपको यहाँ पे my contact सेलेक्ट कर लेना है। बात करते हैं नो बडी की। अगर आप चाहते हो कि किसी भी पर्सन को आपकी व्हाट्सएप की फ़ोटो ना दिखे, अगर आप चाहते हो कि किसी भी पर्सन को आपकी व्हाट्सएप की डीपी ना शो हो तो उस केस में आपको नोबडी का ऑप्शन चूज़ कर लेना है। जैसे ही आप नोबडी के ऑप्शन को चूज़ कर लेते हो उसके बाद आपके व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो, आपके व्हाट्सएप की डीपी किसी को भी शो नहीं होगी। अगर वो आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में है या तो वो आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में नहीं है, दोनों ही केसों में आपकी प्रोफाइल फ़ोटो किसी को भी शो नहीं होगी। तो इस तरह आप अपने अकॉर्डिंग अपने whatsapp profile photo की privacy लगा सकते हो, उसे इन तीनों ऑप्शन में से किसी भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और पास में दिए गए नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। Thanks for watching.